परिचय क्या तुमने कभी सोचा है कि लड़किया लड़कों से भिन्न क्यों होती है? सर लड़किया और लड़के भिन्न इसलिए होते हैं क्योंकि उनकी शारीरिक संग्रचनाई भिन्न होती है हाँ, लेकिन यह भिन्नता उनके भिन्न जनन अंगों के कारण होती है हाँ, और ये अंग पुरुषों एवं स्त्रियों में अलग-अलग तरह के हार्मोन स्रावित करते हैं तुम सही कह रहे हो राहुल आओ, आज पुरुषों एवं स्त्रियों में जनन अंगों के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त करें उदेश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे पुरुष जनन अंगों की पहचान करना विविध पुरुष जनन अंगों की कार्य प्रडाली को समझना स्त्री जनन अंगों की पहचान करना विविद स्त्री जनन अंगों की कार्य प्रडाली को समझना पुरुष जनन तंत्र स्तन पाई पुरुष जनन तंत्र में निम्न सम्मिलित हैं पाह जनेंद्रिय विर्षण कोश शिष्ण आंतरिक जनन अंग विर्षण सहायक लिंग नलिकाएं वीर्य एवं ग्रंथिय स्रावण ले जाने के लिए वाहिनी पुरुष जनन तंत्रों के दो प्रमुख कारे है शुक्राणु निर्मान स्तरी जनन मार्ग में वीर्य निशे पित करना विर्शन कोश विर्शन कोश चारेरिक आवरण की एक थैली होती है जो निम्न प्रकार से जनन में सहायता करती है वे विर्शन जो एक थैली में स्थित होते हैं उन्हें विर्शन कोश कहते है विर्शन कोश विर्शनों के तापमान को सामानी शरीर के तापमान से एक या दो डिगरी सेंटिग्रेट कम रखने में सहायक होता है यह कमतापमान, शुक्राणु निर्मान और संग्रहन के लिए आवश्यक होता है शिष्ण शिष्ण पुरुष की बाहरी जनेंद्रिय है, जो विशेश प्रकार के उतको का बना होता है, जो वीर्य सेचन के दौरान शिष्ण के उतघर्षण में सहायता प्रदान करता है अग्रिछद कहते है विश्ण विश्ण संयोजी उतको की परतों से घिरी अती कुंडलित नलिकाओं के बने होते हैं, इन्हें शुक्रजनक नलिकाओं के मध्य में कोशिकाओं स्तरित होती है यह कोशिकाएं प्रात्मिक पुरुष लिंग हार्मोन, टेस्टेस्टरॉन और अन्य एंड्रोजन उत्पन्य करती हैं शुक्र जनक नलिकाओं में शुक्राणूओं का निर्माण होता है पुरुष मैथुन सहायक नलिकाएं विरिशन जालिकाएं शुक्र वाहिकाएं अधी विरिशन शुक्र वाहक शुक्राणू इन नलिकाओं में निम्न तरीके से प्रवाहित होते हैं ये नलिकाएं विरिशन से प्राप्त शुक्राणूओं का भंडारण तथा मूत्र मार्क से इनका बाहर की ओर परिवहन करती हैं पुरुष सहायक ग्रंथियां पुरुष की सहायक ग्रंथियों के तीन समूह है शुक्राशे इनका स्राव प्रक्रिनिव एंजाइम, फल, शरकरा और प्रोस्टाग्लांडिस केल्शियम से युक्त होता है पुरस्थ ग्रंथियां इनका स्राव प्रतिसकंदक एंजाइमों और साइट्रेट से युक्त होता है। बल्बो युरेथरल गरंथियां इनका स्राव शिष्ट में सनेहन प्रदान करने में सहायक होता है। इन गरंथियों का स्राव शुक्रिय प्लाजमा का निर्माण करता है। स्क्री जनन तंत्र में निम्न शामिल है अंडाशय यानि मादा जनत, अंडवाहिनी, करभाशय, करभाशय ग्रीवा, योनी, वहां जनेंद्रियत जिसमें भगोष्ट के दोसेट और योनी द्वार होता है, एक जोड़ा स्कन ग्रंथियां, अंडाशय यह अंडाणू और अंडाशयी हार्मोन उत्पन्न करता है, स्नायों के द्वारा गर्भाशय से जुड़ा होता है, अंडाशय पीठी का परिधिये वलकुट और आंतरिक मध्यांश में विभक्त होता है, प्रत्येक अंडाशय विभिन्न रोमकूप अंतरविष्ट करता है, प्रत्येक रोमकूप में एक अंड कोशिका होती है, जो पुटक कोशिकाओं से घिरी होती है, अंड वाहिनी पक्षमाभी अस्तर से होकर अंडा, अंड वाहिनी से गर्भाशय तक जाता है, गर्भाशय या एक मांस पेशिय, उल्टी नाशपाती के आकार जैसा होता है, जो गर्भावस्था के दौरान भूरून को सहारा देता है, या उतकों की तीन परत्का होता है, परिगर्भाशय गर्भाशय पेशिस्तर और गर्भाशय अंतहस्तर गर्भाशय गृवा यह गर्भाशे का सिरा होता है जो योनी में खुलता है ग्रीवा की गुहा को ग्रीवा नाल कहते है योनी यह पतली भित्ती वाला कक्ष होता है जहां मैथुन यानि संगमन के दौरान शुक्र संचित होता है योनी ग्रीवा नाल के साथ मिलकर जन्मन नाल की रचना करती है वहां जनेंद्रिय इन में सम्मलित है जगन शैल यह वसामय उतकों से बनी गद्दी सी होती है जो जगन पालों और त्वचा से ढखी होती है व्रिहत भकोष्ट यह योनी द्वार को घेरे हुए उतकों का मानसल वलन है लगू भगोष्ट यह व्रिहत भगोष्ट के नीचे सित एक जोड़ा वलन होता है योनी च्छद यह सम्वहनिय जिल्ली होती है जो जन्म के समय से योनी द्वार को ढखे रहती है और अत्याधिक शारेरिक गदविधियों या लैंगिक संबोग के दोरान फट जाती है भगशेफ यह एक छोटी अंगुली जैसी सनरचना होती है जो मूत्र द्वार के उपर तो व्रिहत भगोष्ट के उपरी मिलन बिंदू के पास्थित होती है स्तन ग्रंथी स्त्रियों का द्वितियक यौन अभिलक्षन है पुरुषों एवं स्त्रियों दोनों में पाई जाती है लेकिन केवल स्त्रियों में ही ये कारेशील होती है स्तन ग्रंथियों के ग्रंथिल उतक 15-20 स्तन पालियों से बने होते हैं जिसमें दुग्ध स्त्रावित करने वाली कूपिकाओं के कुछ होते हैं। प्रत्येक स्तन पाली की नलिकाएं मिलकर एक स्तन वाहिनी बनाती हैं, जो अन्स्तन वाहिनीयों से मिलकर एक चौड़ी स्तन तुम्बिका बनाती है, जो दुग्दवाहिनी से जुड़ी होती है, जिससे स्तन से दूध बाहर निकलता है। क्या आप जानते हैं? स्त्रियों की जर्म लाइन को कैंसर उपचार से शतिग्रस्थ होने से बचाने के लिए स्फिंगो साइन एक फॉस्फेट युग्द एक औशदी संशलेशित की गई है। यह औशदी ऐसी स्त्रियों में अंडाशे की कार्य प्रणाली पहाल करने में भी सहायक है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संशेप में दोहराए। पुरुष जनन तंत्र में एक जोडे विशन पुरुष यौन सहायक वाहिकाएं और सहायक ग्रंथियां तथा वाहा जनेंद्रियां होती है। विशन में अती कुंडलित शुक्र जनक नलिकाएं होती हैं जो शुक्राणू उत्पन्न करती है। पुरुष वाहां जनेंद्रिय शिष्ण कहलाती है स्त्री जनन तंत्र के अंतरगत एक जोड़ा अंडाशय, एक जोड़ा अंडवाहिनी, एक गरभाशय, एक योनी वाहां जनेंद्रिय और एक जोड़ा स्तन ग्रंथियां सम्मिलित होती है अंडवाहिनी, गरभाशय और योनी स्त्री सहायक वाहिकाय होती है स्तन ग्रंथियां स्त्रियों का एक द्वितियक यौन अभी लक्षण है